हाँ जी, जय हिंद एवरीवन, हरे कृष्ण, राधे राधे टू एवरीवन। कैसे हो आप सब लोग? जय हिंद, जय हिंद, हरे कृष्ण, राधे राधे टू एवरीवन। कैसे हो आप लोग? जल्दी से आ जाओ फटाफट से। क्लास का टाइमिंग तो हो भी गया है ना, अभी तक आप कनेक्ट ही नहीं हुए, जल्दी से कनेक्ट हो जाओ सब लोग। जय हिंद, जय हिंद। सभी को मेरी आवाज आ रही है प्रॉपरली? चल सो, अगर आवाज़ अच्छे से आ रही है तो फटाफट से सेशन को लाइक कर दो, सेशन को शेयर कर दो, और यदि आप चैनल पर नए हो तो फटाफट से चैनल को कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। चलिए मैंने शेयर कर दिया है, आप लोग भी शेयर कर दो अपनी तरफ से फटाफट से सभी बच्चों को। जय हिंद, जय हिंद। सो, आ, तब तक मुझे ये बताएंगे कि पिछली क्लास में किसी को भी किसी भी तरह का कोई डाउट है या पिछले सेशंस में किसी भी तरह का डाउट है तो जल्दी से बोलेंगे। एनी डाउट? क्या हम आगे बढ़ सकते हैं? सो, आज अंतिम दिन है चैप्टर का, मेटल सेक्शन जो होने वाला है वो कवर होगा, ठीक है। सो, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, देर किस बात की है, सेशन वैसे भी शेयर हो चुका है सबको। चलिए चलो। So, uh, if you are new to this channel, then don't, don't forget to subscribe to our channel, because on this channel you will get all the beneficial videos related to the NDA. ठीक है, and every, uh, content from top to bottom, of course quality content will be provided to you free of cost. तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे और सेशन को लाइक और शेयर तो कर ही देंगे, ठीक है। चलो, so, uh, let's start with our session. सबसे पहले बात करते हैं ओर्स की।
ठीक है, इंपॉर्टेंट है आपको। आ, देखो ओर्स का जो सेक्शन रहता है, बच्चों की हमेशा यही शिकायत होती है कि मैम जो ओर्स होते हैं ना मैम हम कहाँ से करें, क्या करें, हमें नहीं पता चल रहा है। तो ध्यान से सुनेंगे बेटे, आपको ओर्स जो है वो इसी चार्ट में से करने हैं, इससे बाहर आपको नहीं करने हैं। ठीक है, ओर्स क्या होते हैं आपको एक बात पता होगी, टर्म मेटलर्जी। मेटलर्जी क्या होती है, जिसके अंदर से हम क्या करते हैं, मेटल को ऑब्टेन करते हैं। मेटलर्जी एक प्रोसेस है जिसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, मेटल को ऑब्टेन करते हैं, या सीधे शब्दों में बोलूं तो हम मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं उसके ओर से। मैम बात कुछ समझ में आई नहीं, तो आओ मैं आपको समझाती हूँ, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। बेटे आपको एक बात सुननी है और समझनी है। देखो मेटलर्जी क्या होता है। मेटलर्जी बेसिकली आपकी ये एक प्रोसेस होती है, ठीक है, जिसकी हेल्प से आप प्योर मेटल को ऑब्टेन करते हो, ठीक है, कहां से, फ्रॉम इट्स ओर। अब मैम ऑब्टेन करना है ओर से, क्या बात है, ओर है क्या, हमें तो यही नहीं पता, तो ध्यान से सुनो बेटे। जैसे कि आपने देखा होगा कि आपने सुना है कि पहाड़ों पे ना बहुत सारे हमें मेटल्स जो है वो ऑब्टेन होते हैं पहाड़ों से, जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया। सो, उस समय क्या होता है, सिर्फ ऐसा है कि भगवान ने सिर्फ गोल्ड का पहाड़ बनाया, जाओ भाई एक जितना टुकड़ा चाहिए उठाओ और लेके आ जाओ, ऐसा नहीं होता। उसके अंदर बेसिकली वेरियस अदर सॉल्ट्स भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो उन सॉल्ट्स में से जो हमें सॉल्ट या मेटल चाहिए उसको अलग करना is called as the process called as metallurgy. समझ में आई? जैसे अगर मैं गई सपोज गोल्ड ऑब्टेन करने, जो और होगा ना उसके अंदर बहुत सारी चीजें होंगी, जैसे बॉक्साइट होगा, ठीक है, वहां पर सैंड होगा, ठीक है, वहां पे आ, आ, जो है कार्बोनेट के काफी तरह के सॉल्ट होंगे, कैल्शियम कार्बोनेट होगा, ठीक है, अन्य अन्य और बहुत सारे METALS हो सकते हैं, जैसे थोड़ा कॉपर मिल गया, थोड़ा आयरन मिल गया, बहुत कुछ है। बट हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ और सिर्फ अल्यूमिनियम। तो हम क्या करेंगे, अल्यूमिनियम को ऑब्टेन करेंगे उधर से, और बाकी की सभी चीजें, ठीक है, जो हमें नहीं चाहिए वो उस समय के लिए हमारे लिए क्या बन जाएगी, वो हमारे लिए इम्प्योरिटी कहलाई जाएगी। हालांकि आयरन इम्प्योरिटी नहीं है, कॉपर इम्प्योरिटी नहीं है, बट क्योंकि वो हमें चाहिए नहीं है ना, तो इसलिए वो हमारे लिए उस समय के लिए इम्प्योरिटी कहलाई जाएगी।
इम्प्योरिटी का मतलब हमेशा गंद नहीं होता है, हम इम्प्योरिटी का मतलब होता है जो चीज हमें जरूरत में नहीं चाहिए। सो, ये सब चीजें हमें जरूरत में नहीं चाहिए जो कि हमारे को हमारी मेटल के साथ मिल रही हैं, वो हमें नहीं चाहिए, उनको हमें अलग करना है अपनी मेटल से, तो उसको हम क्या कह देते हैं, उस समय के लिए इम्प्योरिटी कह देते हैं। क्लियर है बात सभी को? बोलो, क्लियर है सभी को बात? चलिए आइए इसको थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। देखिए जैसे कि आपको मैं बताऊं, आयरन, आयरन यदि मुझे ऑब्टेन करना है तो उसका और क्या होता है, हेमेटाइट, ठीक है। ऐसे ही एल्यूमिनियम ऑब्टेन करना है तो उसका और होता है बॉक्साइट, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, पेपर में आने की फुल चांसेस हैं, ठीक है। टिन, टिन का होता है कैसराइट, ठीक है। कॉपर क्यूप्राइट होता है, जिंक जिंकाइट होता है। तो आपको ये बेसिकली लर्न करने होंगे, ठीक है। ऑक्साइड के ओर्स ये हैं, ठीक है। जो आयरन है वो हेमाटाइट में प्रेजेंट होता है और हेमाटाइट आयरन का ऑक्साइड ओर होता है, ठीक है। जिंक होता है, उसका जो सल्फाइड ओर होगा दैट इज जिंक ब्लेंड। आपसे पूछ सकते हैं, तो आपको ये याद करने हैं एज इट इज. इसमें आप कुछ समझाने वाली बात है नहीं, तो आप इस चार्ट को जो है जरूर याद रखेंगे। आज जो है आपको पूरे चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे क्योंकि आज हमारा चैप्टर जो है वो फिनिश हो जाएगा। क्लियर है बात? सो, आप लोग चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, आ, नहीं तो आपको नोट्स तो आज मिल ही जाएंगे। क्लियर है सबको बात? चले आगे, चल हट गई मैं। ये लो, आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। वन टू थ्री गो। चलिए आगे चलते हैं। आगे नेक्स्ट बात क्या है, अलॉयज। बेटे अलॉयज हमने ना नाम बहुत सुना हुआ है, बट मैडम हमें पता नहीं कि अलॉयज होते क्या है, क्या मतलब है अलॉयज का। तो मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे। बेसिकली होता क्या है, आपके जो अलॉयज होते हैं ना, ठीक है, ये क्या होते हैं, ये आपके मिक्सचर होते हैं। पेपर में सवाल आता है किस तरह के मिक्सचर होते हैं, तो याद रखेंगे होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं। अब आपके मन में सवाल होगा कि मैम होमोजीनियस मिक्सचर तो है बट किसके हैं, तो ये तो बता दो। तो सुन लो भाई, ध्यान से सुनेंगे। ये मेटल एंड मेटल का, या फिर या फिर मेटल और नॉन मेटल का कैसा होता है, होमोजीनस मिक्सचर होता है, जिसको हम अलॉय के नाम से जाना करते हैं। मैम हमें तो पता ही नहीं है होमोजीनस मिक्सचर, अलॉय, मेटल समझ नहीं आ रहा, तो सुनो ध्यान से बेटे। आपका जब भी आप दो मेटल्स को आपस में इस तरह से जोड़ते हो कि वो एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते, यानी होमोजीनियसली मिक्स करते हो, ठीक है, या फिर मेटल और नॉन मेटल को होमोजीनियसली मिक्स करते हो तो अलॉय बनता है। अब हमारे मन में एक सवाल और है कि हम अलॉय क्यों बना रहे हैं, तो बहुत अच्छा सवाल है, इस बात को बिल्कुल ध्यान से सुनेंगे। होता क्या है हमारी, जैसे हम इसको ना एक एग्जाम्पल से समझते हैं, आयरन। आयरन का हमें पता है गलत संगति में पड़ जाता है, दैट इज ऑक्सीजन और मॉइस्चर के कांटेक्ट में आते ही, यानी उन गलत लोगों से दोस्ती बनाते ही अपना सत्यानाश कर लेता है, अपने आप को किसी काम का नहीं छोड़ता है और अपना नुकसान कर बैठता है, ठीक है। इतना महँगा लोहा कौड़ियों के भाव बिकता है अगर उसको दोस्ती हो जाए किसके साथ, ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ। सीधे शब्दों में बोलूं तो आयरन जब भी ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ दोस्ती करता है तो रस्टिंग कर लेता है अपनी, ठीक है। और ये जो रस्ट है ना, जिसको हम जंग के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये आयरन को किसी जगह का नहीं छोड़ता और उसको क्या कर देता है, बिल्कुल यूजलेस बना देता है। अब हमें तो पता है कि आयरन है तो बड़ी काम की चीज, लोहा है बड़ी काम की चीज है, बट ये आदत की वजह से वो खराब हो जा रहा है। तो हम क्या करते हैं, हम लोहे को, ठीक है, अलॉय की फॉर्म में टर्न करने की कोशिश करते हैं, जिससे वो और ज्यादा बेहतरीन बन जाता है, ठीक है, और ज्यादा बेहतरीन बन जाता है। कैसे मैडम, कैसे, जरा एग्जाम्पल बताओ। एग्जाम्पल बताएँगे नहीं, एग्जाम्पल दिखाएँगे। आओ देखो, आपने देखा होगा, आपने देखा होगा ये स्टेनलेस स्टील, ये क्या है हमारा स्टेनलेस स्टील। आप बहुत ज्यादा पानी पीते हो स्टील के ग्लास के अंदर, ठीक है। आपने देखा होगा कि जो स्टील का गिलास है, स्टील का जो ग्लास है, ठीक है, इस ये जो है ना, इसको कैसे भी आप पानी के अंदर धो, ठीक है, कैसे भी रखो, खुले में रखो, कैसे भी रखो, इसको कभी भी जंग नहीं लगता, सालों साल चलता है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि ये जो स्टील है ये बेसिकली क्या है, ये एक अलॉय है। अलॉय किसका है? अलॉय है आयरन और कार्बन का।
आयरन और कार्बन का। वो ही आयरन जो गलत संगति में पड़ के रस्टिंग करता है अपनी और किसी काम का नहीं रहता, उसी आयरन को अब हमने अच्छे लोगों के साथ दोस्ती करा के यूजफुल फॉर्म में टर्न कर दिया। जो हर दो साल के बाद जंग पकड़ के बैठ जाता है, वो अब सालों साल, कितने साल चलेगा हमें भी मालूम नहीं, इतना बेहतरीन हो चुका है। तो इस प्रॉपर्टी को हम अलॉय कहते हैं कि एक जो मेटल है, ठीक है, कुछ बैड क्वालिटी की वजह से अपने आप को you know down कर रही थी, उन मेटल्स को हमने क्या करा, आपस में जोड़कर और बेहतरीन फॉर्म टर्न कर दिया। बात समझ में आई सबको? बोलो बोलो नालायको। तो आपके मन में सवाल होगा मैम ये आयरन, आयरन बेटे मैंने आपको क्या बोला, आयरन एक मेटल होता है, कार्बन एक नॉन मेटल, और अभी अभी सिखाया था आपको अलॉय के अंदर कि बेसिकली अलॉय क्या होता है, मेटल मेटल का मिक्सचर भी हो सकता है और मेटल नॉन मेटल का। तो ये मेटल नॉन मेटल वाला एग्जाम्पल है, बहुत फेमस है, यूपीएससी का फेवरेट है स्टील, जिसमें आयरन और कार्बन नाम से पूछ लिए जाते हैं। बात सबको समझ में आई? In the very similar manner आप दे सकते हो। आपने कभी आ, जरूर पढ़ा होगा, आ, पढ़ा क्या आपने आ, स्कूल में रेसिंग, रेस में भाग तो लिया ही होगा ना, रेस में पार्टिसिपेट किया होगा। सो, आप देखते होंगे फर्स्ट वाले को तो गोल्ड मेडल मिलता है, सेकंड जो आता है उसको सिल्वर मिलता है, और जो थर्ड आता है ना उसको ब्रॉन्ज मेडल मिलता है। सो बेसिकली ब्रॉन्ज मेडल होता क्या है? ब्रॉन्ज मेडल कुछ नहीं होता है श्वेता मैम, ब्रॉन्ज मेडल उसको मिलता है जो थर्ड आता है। ये भी एक अलॉय है, किसका? कॉपर और टिन का, ठीक है। ये हर बार मैं बताती हूँ और इस बारी पेपर में आया भी हुआ था, अगर आपको शक है आप चेक कर सकते हैं। क्या है मैडम ये? ये देखो कॉपर एक मेटल है, टिन अगेन एक मेटल है, तो ये अलॉय है, बट अब की बारी ये कौन सा अलॉय है श्वेता मैम? मेटल और मेटल। क्या बात अच्छे से समझ में आ गई है आप लोगों को? बोलेंगे सभी फटाफट से, बोलिए। उसी तरह से आओ जरा इधर आओ, बैक गियर लगाते हैं और समझते हैं, एक बार ही देख लेते हैं। Alloys are metallic materials prepared by mixing of two or more molten metals. They are used for many purposes such as construction and are Central to the transportation and electrical industry. आपको पता है पहले क्या हुआ करता था, आज से कुछ साल पहले की बात है, पहले ना ब्रिजेस बनते थे, ब्रिजेस जिसके ऊपर से वो बसेस वगैरह चलती है ना, ब्रिजेस सबको पता है। सो, जो ब्रिजेस होते थे ऐसे सड़क के ऊपर से बनते थे, उनके जो ये पिलर्स होते थे ना उसमें ना लोहे के सरिये लगाए जाते थे, ठीक है, आयरन के लोहे के सरिये जो है वो लगाए जाते थे। तो होता क्या था कि ये सरिये लगाने से जब भी कभी बारिश आती थी तो जो है पानी जो है इस सीमेंट से होता हुआ सरियों तक पहुँच जाता था, और सरिये बने लोहे के, और लोहा तो भाई तैयार है गलत लोगों से दोस्ती करने के लिए, ऑक्सीजन और पानी यानी मॉइस्चर। सो उन दोनों से दोस्ती करता था और अपने आप को जंग लगा लेता था, और जंग यानी कि रस्टिंग हो जाती थी। रस्टिक होने से ये क्या हो जाता था, वीक, और वीक हो जाने की वजह से जो ब्रिज की लाइफ सालों साल चलने वाली थी वो ब्रिज चार पाँच सालों में ही ढह जाता था। सो, ये बड़ी मुसीबत हो गई थी। तो इस मुसीबत को ओवरकम करने के लिए हमने अब से क्या स्टार्ट कर दिए, अब जो हमारे घरों में या यू नो ब्रिजेस के अंदर जो अब यू नो सरिये लगाए जाते हैं to provide a good support, ठीक है, वो अब लोहे के नहीं होते हैं, वो अब स्टेनलेस स्टील के होते हैं, यदि आपको पता हो तो। Is it clear? Is it clear? Any doubt बोलेंगे सभी। क्लियर है? क्लियर है? चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। सो, आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, ये मेरा चार्ट है, स्पेशली बनाया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चार्ट है, ठीक है, paper exam point of view से। अगर आपको इस चार्ट का यू नो ओवरव्यू लेना है या इंस्पेक्शन करना है, सो आप देख सकते हो, ब्रास ब्रॉन्ज पेपर में इस बारी आया हुआ था, चेक करें इस बारी पेपर में आया हुआ था। सोल्डर एनडीए 1 2021 में आया था, अगेन कराया हुआ, ठीक है। उसके बाद आपका मैंगनलिन, मैंगनलिन आया था आपका एनडीए 2 2021 का, ठीक है। So it is very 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 important from exam point of view. और एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ जिसका नाम है जर्मन सिल्वर। जर्मन सिल्वर के बारे में क्या ख्याल है मैडम? तो सुन लो भाई जर्मन सिल्वर की कहानी। आप लोगों ने कभी यू नो uh, बड़े बड़े रेस्टोरेंट में जब जा, जाते होगे आप या होटल्स में आप जब you know check in करते हो तो वहाँ पे सिटिंग एरिया के वहाँ पर क्या होता है, ऐसे लगता है कि चांदी के you know जो है चीज़ें सजाने की पड़ी हुई है, ठीक है? वासेस पड़े हुए हैं, वासेस समझते हो ना, पॉट टाइप, सो वास पड़े हैं या चांदी की बहुत ऐसी चीजें हमको लगती है कि चांदी की है, बट एक्चुअली में they are not of silver, they are actually German silver. German silver बोलते हैं चाइनीज सिल्वर को, ठीक है। दिखता है चांदी की तरह बट एक्चुअल में चांदी नहीं है, वो बेसिकली चांदी जैसा दिखने वाला एक सिर्फ और सिर्फ अलॉय है, ठीक है। किससे मिलकर के बनता है? कॉपर, जिंक और निकल। मेरे को बहुत ज्यादा इंट्यूशन हो रही है कि इस बार ये पेपर में जरूर आ जाएगा, सो, आप इसको पक्का याद रखेंगे। Apart from this dura aluminium, आपने देखा होगा घरों के जो सेल्स होते हैं, सेल होते हैं टीवी के रिमोट, उसके अंदर ड्यूरा एल्यूमिनियम बोलते हैं ना, तो वो ड्यूरा एल्यूमिनियम बेसिकली एल्यूमिनियम के अलॉय से बनता है, ठीक है। एल्यूमिनियम, कॉपर, मैग्नीशियम और मैंगनीज कैरी करता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसका एक स्क्रीनशॉट लें, ठीक है। मैं साइड हो जाती हूँ, फटाफट से ले लेंगे। मैं इंक भी रेस कर देती हूँ ताकि आपको क्लीन अप दिखे। अच्छा, you can take the screenshot. चलिए, आई होप आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। चलिए अब चलते हैं आगे, बात करते हैं अलॉयज के बारे में थोड़ा और डिटेल में। बेटे हमारे पास ना वेरियस तरह के अलॉयज होते हैं, कुछ होमोजीनियस अलॉयज होते हैं, कुछ हेट्रोजीनियस अलॉयज होते हैं। मैम होमोजीनियस अलॉयज का क्या मतलब है, मैम हेट्रोजीनियस का क्या मतलब है? कुछ नहीं है, बेसिकली इन अलॉयज के अंदर क्या होता है, जो आपकी मेटल्स होती है ना वो कैसे होती हैं, वो होमोजीनियसली यानी you know बेहतरीन तरीके से फुली फुली क्या होती है, मिक्स्ड अप होती है, ठीक है, मिक्स्ड अप होती है। और हेट्रोजीनियस अलॉयज के अंदर क्या होता है, जो आपकी मेटल्स होती है वो फुली जो है वो मिक्स्ड नहीं होती है। सो, ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है जी। अब होमोजीनियस अलॉयज के अंदर क्या क्या आते हैं, जैसे ब्रास, ब्रॉन्ज। ब्रास होता है कॉपर प्लस जिंक, ब्रॉन्ज होता है copper plus tin. Very very important, वो आपको पेपर में कंफ्यूज करेगा। अगर वो नहीं करेगा तो आप खुद भी हो जाओगे, क्योंकि दोनों के अंदर कॉपर होता है तो हमें समझ नहीं आता कि जिंक किसके साथ था और टिन किसके साथ था। क्लियर है बात? उसके अलावा कॉइनेज अलॉयज, देखो अब तो खैर हमारे जो कॉइन्स होते हैं वो कॉइन्स, कॉइन्स यूज करते हैं ना, वो एक रुपए का सिक्का, दो रुपए का सिक्का, ऐसे कॉइन्स जो होते हैं वो भी बेसिकली अलॉयज ही होते हैं। सो, आपको ये बातें अच्छे से याद रखनी होंगी। कोई चांदी के या, अ, यू नो, गोल्ड के नहीं होते, वो भी अलॉयज ही होते हैं, वेरियस मेटल्स के मिक्स्ड। उसके अलावा हेट्रोजीनियस अलॉयज जो होते हैं, जो हमारे यूज किए जाते हैं कहाँ पर, फि-, अ, यू नो टीथ की जो फिलिंग, जब हमें कैविटी हो जाती है तो डॉक्टर्स यूज करते हैं सिल्वर, सिल्वर सी फिलिंग, आप देख सकते हो इस तरीके से दिखाई देती है, ठीक है, ये फिलिंग, ठीक है, इस फिलिंग को भी आप क्या कह सकते हो, ये भी एक तरह का अलॉय है, ठीक है जी। सो फिलिंग के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। उसके अलावा अब आती है अगली कहानी जिसका नाम है अमालगम, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगेन देखो, या तो क्वेश्चन अलॉयज में से बनता है या फिर अमोल-, अमालगम जो कि अलॉय का ही छोटा भाई है, ठीक है। तो आओ समझते हैं इस छोटे भाई को, इसका कहने का क्या मतलब है जी। तो सुनेंगे ध्यान से। बेसिकली अमालगम एक तरह का अलॉय होता है। मैंने आपको पहले क्या बताया, अलॉय क्या होता है? अलॉय श्वेता मैम कुछ नहीं होता, मेटल मेटल का मिक्सचर होता है, बिल्कुल सही है। अब आपको पता है ये ह-, सभी मेटल्स कैसी होती है, सॉलिड, बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल कह रहे हो सही, सभी की सभी मेटल्स हमारी कैसी होती हैं जी, सॉलिड होती है। अब सपोज करो क्या करें हम ये, अच्छा सभी मेटल सॉलिड होती है, प्लस आप कोई भी मेटल ले सकते हो, क्योंकि उन्होंने बताया थोड़ी कोई भी मेटल ले लो। कभी हम आयरन कार्बन, अ, कभी हम, अ, जो है कॉपर टिन लेते हैं, कॉपर ब्रॉन्ज लेते हैं, ठीक है। सो ये सब ठीक है। बट अगर मैं क्या करूं, यहाँ पर ये जो मेटल है ना, ठीक है, इसको मैं क्या करूं, इसको मैं फिक्स कर दूं, इसको मैं क्या कर दूं, फिक्स कर दूं, और इसका नाम क्या, अ, फिक्स किसके साथ करूं कि यहाँ पे हमेशा क्या होगा, मर्क्यूरी, मर्क्यूरी प्लस कोई भी अन्य, अन्य कोई भी मेटल, एनी मेटल, तो उस समय पर ये क्या कहलाया जाएगा, ये अलॉय ना कह करके ये कहला दिया जाएगा अमालगम। समझ रहे हो बात को, समझ रहे हो बात को? जब कोई भी मेटल कोई भी अन्य मेटल आपस में जुड़ रहे हैं, मैंने आपको चॉइस दे दी, तो उस समय ये अलॉय की कैटेगरी में जाएंगे। अब कोई भी मेटल और एक मेटल जिसमें से मैंने फिक्स कर दी दैट इज मर्क्यूरी, अगर वो आपस में जुड़ रहे हैं homogeneously then it will be called as amalgam. Very very simple, जिसमें से जो फिक्स्ड मेटल है उसका नाम होता है मर्क्यूरी। क्लियर है बात सबको?
क्लियर है? क्लियर है सबको बात बोलो। यस मैम, ओके। चलिए अब चलते हैं आगे और बात करते हैं अगली। सो, अगली बात पर चलने से पहले आप एक बात जान लेंगे, that is amalgam of silver, tin, cadmium and copper has been utilised as dental fillings. पूछ सकता है पेपर में, पूछ सकता है पेपर में, ठीक है जी। आप पढ़ सकते हो जिसे भी डाउट है अमालगम में। देखो it is an alloy of mercury, यानी एक मेटल तो फिक्स कर दी ना हमने, विद एनी अदर मेटल, कोई भी मेटल, बाकी कोई भी एनी, ठीक है, तो उस केस में वो अमालगम कहलाया जाए, ठीक है जी। चलिए उसके अलावा most of the amalgams with mercury, ज्यादातर अमालगम्स जो है मर्क्यूरी, अ, के होते हैं, ठीक है, एक्सेप्ट आयरन एंड प्लैटिनम, इनके साथ वो नहीं बनाता है, ठीक है। चलिए आइए आगे चलते हैं अगली कहानी पर। अगली कहानी क्या है? नेक्स्ट है कहानी हमारा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन के अंदर आपसे क्या पूछ रहे हैं, which of the following is a tribasic acid. Tribasic acid इनमें से क्या है? क्या वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, क्या वो सल्फ्यूरिक एसिड है, क्या वो आपका नाइट्रिक एसिड है, या फिर वो एक फॉस्फोरिक एसिड है? बोलेंगे सभी बच्चे, बहुत आसान सवाल है, बोलिए। देखो ये क्वेश्चन शायद आपको ना भी आए, तो मैं आपको बता देती हूँ। देखो ट्राई बेसिक एसिड वो होते हैं, ठीक है, इधर देख लो आप, ट्राई बेसिक एसिड, ट्राई बेसिक मतलब ट्राई मीन्स तीन, बेसिक मतलब H प्लस देने वाला, तीन H प्लस देने वाला एसिड। ये बेसिक से आप कंफ्यूज मत हो जाना, OH मत समझ लेना, ठीक है ना। जैसे सपोज अगर कोई बेस, अगर कोई बेस तीन O, OH देता तो मैं उसको क्या बोलती, ट्राई एसिडिक बेस। समझ रहे हो? समझ रहे हो? जब भी कोई एसिड कितने H प्लस दे सकता है ये बात हम बताते हैं, तो उस प्रोसेस को हम उसकी बेसिसिटी कहते हैं। ठीक है, ये इलेवेंथ का कॉन्सेप्ट है, शायद आपको नहीं पता हो तो मैं आपको बता देती हूँ। ठीक है, तो इसमें आंसर क्या होगा? अच्छा, ट्राई, ट्राई बोला है यानी तीन एच प्लस देने वाला, तो तीन एच प्लस कौन देगा? जिसके पास तीन एच प्लस होने भी तो चाहिए। अब तीन एच प्लस किसके पास है? क्या हाइड्रोक्लोरिक एसिड के पास है? ना मैडम, इसका फॉर्मूला होता है एच सी एल। क्या सल्फ्यूरिक एसिड के पास है? ना मैडम, इसका फॉर्मूला होता है एच टू एस ओ फोर। क्या नाइट्रिक एसिड के पास है? ना मैडम, इसका फॉर्मूला होता है एच एन ओ थ्री। तो बचा क्या? फॉस्फोरिक एसिड एच थ्री पी ओ फोर। ठीक है, देख सकते हो तीन एच प्लस है, तीन एच प्लस दान कर सकता है, ट्राई बेसिक एसिड होगा। क्लियर है बात? बोलो। चलिए कोई बात नहीं धनंजय, अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं। सो आंसर क्या होगा इसका? आंसर हो गया हमारा फॉस्फोरिक एसिड। अत्यंत सिंपल। अगला सवाल, which of the following does not represent the salt? Calcium carbonate. इनमें से कैल्शियम कार्बोनेट किस सॉल्ट के अंदर प्रेजेंट नहीं होता है? सो बताएँगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। बोलिए बेटे, मेरी बात सुनो। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कैल्शियम कार्बोनेट होता है सी ए सी ओ थ्री। ठीक है, चौक, मार्बल, लाइमस्टोन, ये तीनों जो है कैल्शियम कार्बोनेट का हिस्सा होते हैं। ठीक है, तो क्या हिस्सा नहीं है? आंसर होगा लाइम वाटर। लाइम वाटर क्या होता है? लाइम वाटर होता है सी ए ओ एच ट्वाइस, जिसको हम स्लेक लाइम के नाम से भी जाना करते हैं। कैसे बनता है लाइम वाटर? अरे सिंपल सी बात है, जब आप लाइम में पानी डालोगे, लो ये बन गया। समझे? इसको लाइम कहते हैं ना। क्लियर है?
चलिए let's move to the next question. अगला सवाल आपके पास क्या है, देखो ध्यान से। Which of the following is the formula of washing soda? Washing soda का क्या फॉर्मूला है? NaHCO3, Na2CO3.5H2O, Na2CO3.10H2O या फिर NaOH। बताइए जरा, मुझे तो आता नहीं, आपको आता है क्या? यस रोशन, क्या आंसर होगा इसका? बोलो, बोलते ही नहीं हो, बड़े नालायक हो गए हो। अच्छा बोल रहे हो, मतलब होशियार हो गए फिर, ठीक है। सो आंसर होगा B, washing soda sodium, sodium carbonate decahydrate, ठीक है। सो ये होगा। अच्छा ये बताना, इसको बताओ क्या कहते हैं, ये बताओ इसको क्या कहेंगे, इसको क्या कहेंगे जी? कल कराया था, बोलो। हाँ प्रज्वल बिल्कुल सही बोला, प्रज्वल सही बोल रहे हो, सोडा ऐश। चलो इसको बताना, इसको क्या कहते हैं फिर, इसको बताओ डी को क्या कहते हैं? सही है आयुष, फर्स्ट पर्सन सही है। सो, इसको बोलते हैं कास्टिक सोडा। और इसको क्या कहते हैं फिर, इसको ए को, ए क्यू का क्या कहेंगे, ए को कौन है ये नींबू सोडा? गधे, अरे ये बोलो ना, इसको कहते हैं बेकिंग सोडा।
क्या कहते हैं? सोडियम बाय कार्बोनेट, ठीक है, या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी कह देते हैं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? Stung by hairs of nettle leaves causes burning sensation. This is due to the injection of what? इस साल इसी पेपर में ये क्वेश्चन आया था, बताएँगे क्या होगा इसका सही आंसर। बोलो जी। बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर होगा दैट इज मिथेनोइक एसिड। इसी को ही हम फॉर्मिक एसिड भी कह दिया करते हैं, ठीक है जी। चलो, सो क्या होता है? H C O O H. Next question है, brine is an aqueous solution. Brine एक एक्वस सोल्यूशन है, इस बारी पेपर में भी आया था, कराया हुआ सवाल था, पेपर में आया हुआ है। बताएँगे ब्राइन सोल्यूशन, ब्राइन सोल्यूशन क्या होता है। अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक किया नहीं है, कर देंगे फटाफट से सेशन को लाइक, जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया मैम, ब्राइन सोल्यूशन होता है NaCl। बेसिकली ब्राइन सोल्यूशन होता है NaCl प्लस पानी, ठीक है जी। एक बात मुझे आप लोगों से बतानी थी कि काफी बच्चों को पता ही नहीं है कि Sankalp Batch में एक हफ्ते से मेरी क्लासेस ऑलरेडी यू नो रनिंग हो रही है, ठीक है, they are already in the picture, ठीक है। If you are not aware of the batch, ठीक है, so, uh, kindly go and enrol yourself, आप अपने आप को एनरोल कर लें, अदरवाइज ऐसा नहीं हो कि आपका, uh, जो है सिलेबस छूट जाए, ठीक है। Sankalp Batch में मेरी क्लासेस लाइव है, एक हफ्ते से लाइव चल रही है, and, uh, many students on daily basis are messaging on Telegram that ma'am, uh, classes कब से शुरू होंगी। So I am telling you again and again, अगर आपको लिंक चाहिए तो आज मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे डाला है, परसों भी डाला था, नहीं आपको पता चल रहा है तो, अ, लिंक, अ, पर आप क्लिक करें और अपने आप को एनरोल कर लेंगे, ठीक है। चलिए चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट है ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। इस बारी ऑक्सीडेशन रिडक्शन से, अ, यू नो काफी सवाल आए हैं इसको, इस टॉपिक ने इतने, अ, यू नो छुटकू से टॉपिक ने, इतने अंडर रेटेड टॉपिक ने कमाल कर दिया। इस बारी मजा ही आ गया। दो से तीन क्वेश्चन थे और बिल्कुल एक्सपेक्टेड नहीं थे, अच्छे अच्छे चैप्टर को मात दे दिया इसने। चलिए इसीलिए इसके ऊपर ध्यान देते हुए बिल्कुल ध्यान से देखेंगे सब बच्चे बोर्ड की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं ऑक्सीडेशन। बेटे ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, सबसे पहले तो मैं बता दूं 99% बच्चों को इसमें दिक्कत आती है। आखिरी दिन तक बच्चे मेरे से बात रिपीट करवाते रहते हैं। सो, सामने देखेंगे पहली बात। दूसरी बात ये है कि जिस तरीके से ऑक्सीडेशन चलेगा उसका उल्टा चलेगा रिडक्शन, यानी कि दोनों ही भाई बहन है, जो भाई करेगा उसका उल्टा करेगी बहन, ठीक है। सो ऑक्सीडेशन रिडक्शन अपोजिट है नेचर में। आओ समझते हैं ऑक्सीडेशन में क्या होता है आपका गेन, गेन ऑफ ऑक्सीजन होता है, और रिडक्शन में क्या होता है, अगर यहाँ गेन हो रहा है तो उल्टी बात करेगी ना बहन, that is loss of, loss of oxygen, ठीक है। इधर क्या होता है, इधर होता है आपका लॉस ऑफ हाइड्रोजन। अगर यहाँ पे लॉस हो रहा है तो यहाँ पक्का ही पक्का गेन होगा ना बेटा, तो गेन ऑफ हाइड्रोजन। उसके अलावा, उसके अलावा दैट इज यहाँ पर क्या होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और यहाँ पर क्या होता है बच्चे, दैट इज अगर वहाँ लॉस हो रहा है तो उल्टा ही करेंगे, दैट इज यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हो जाएगा गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्लियर है बात सभी को? उसके अलावा कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी है, वो क्या है सुनेंगे ध्यान से। बेटे यहाँ पर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, दैट मीन्स इलेक्ट्रॉन घर से गेट आउट हो रहे हैं। अब अगर मैडम इलेक्ट्रॉन घर से गेट लॉस्ट हो जाएँगे तो इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं, घर से नेगेटिविटी जाएगी तो घर में पॉजिटिविटी आ जाएगी, बिल्कुल सही बात है। सो ऑक्सीडेशन के केस में पॉजिटिव जो चार्ज है वो हमारा बढ़ जाता है, याद रखेंगे।
क्लियर? उसके अलावा इधर देखो, यहाँ क्या हो रहा है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन घर के अंदर आ रहे हैं। घर के अंदर आएँगे तो घर में नेगेटिविटी मचा देंगे जी। घर में नेगेटिविटी हो जाएगी तो क्या होगा मैडम, पॉजिटिविटी कम हो जाएगी, जाहिर सी बात है पॉजिटिविटी कम होगी क्योंकि नेगेटिविटी जो है वो बढ़ रही है ना। यस मैडम, समझ गए, आई होप समझ गए होगे। क्लियर है? अब उसके साथ साथ आपको कुछ बातें और भी ध्यान में रखनी है। जिसकी ऑक्सीडेशन होती है उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, ध्यान से सुनेंगे, उसको हम कहते हैं सब्सटेंस ऑक्सीडाइज्ड, ठीक है। और जिसकी रिडक्शन होती है उसको हम क्या कहते हैं, सब्सटेंस रिड्यूस्ड, ठीक है। जिसकी ऑक्सीडेशन होती है उसको हम उल्टा रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं, उल्टा समझ रहे हो, रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं। और जिसकी रिडक्शन होती है उसको हम उल्टा यानी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कह दिया करते हैं। क्या बात समझ में आ गई आप सबको? बोलो, चलें आगे। चलो अब मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे, जो इम्पोर्टेंट सवाल यहाँ से बनता है। देखो जो पॉजिटिव चार्ज होता है वो प्रोपोर्शनल होता है ऑक्सीडेशन नंबर के, समझ रहे हो? तो यहाँ पर अगर पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा मैडम तो ऑक्सीडेशन नंबर के बारे में क्या ख्याल है? मैम प्रोपोर्शनल है तो ऑक्सीडेशन नंबर भी बढ़ेगा, सिंपल सी बात। सो ऑक्सीडेशन नंबर भी बढ़ता है ऑक्सीडेशन के केस में। क्लियर है बात? अब इधर देखेंगे, पॉजिटिव चार्ज यदि घट रहा है तो दैट मीन्स ऑक्सीडेशन नंबर के बारे में क्या, क्या ख्याल है? मैम प्रोपोर्शनल है, वो घटा तो वो तो घटेगा ही, दैट मीन्स ऑक्सीडेशन नंबर घटता है रिडक्शन के केस। बात समझ में आ गई सबको? बोलो बोलो, क्लियर है बात?
रिपीट की, uh, you know रिक्वेस्ट ना करें, क्योंकि जब मैं पढ़ा रही थी तो आप चैट सेक्शन में गप्पे लड़ा रहे थे। सो रिपीट की बातें नहीं करेंगे मेरे साथ, ठीक है। चलिए चलिए, सो आगे चलते हैं और बात करते हैं हम अगली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल है आपके पास, which among the following gives highest amount of hydrogen ions? Hydrogen ion सबसे ज्यादा कौन देगा? क्या वो सोडियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन होगा, क्या वो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होगा, क्या वो लेमन जूस होगा, या फिर वो गैस्ट्रिक जूस होगा? बोलिए। बहुत बढ़िया। देखो हाई, हाईएस्ट अमाउंट में H प्लस आयंस कौन देगा? वो देगा जो मैडम स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। अब स्ट्रॉन्ग एसिड कौन है बताएँ? स्ट्रॉन्ग एसिड है गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस क्यों? क्योंकि HCl कैरी करता है। समझ गए? समझ गए? चलो नेक्स्ट सवाल, Zinc is used to protect iron from corrosion because zinc is, बताइए क्या होगा इसका सही आंसर? जिंक को क्यों इस्तेमाल किया जाता है? बोलो। बहुत बढ़िया बेटे, क्या होता है आपका ये, जैसे सपोज आयरन है, ठीक है, ये आयरन जो है, ठीक है, ये बहुत जल्दी ऑक्सीजन और मॉइस्चर के साथ रिएक्ट करके रस्ट बनाता है। तो इस प्रॉब्लम से बचने के लिए हम क्या करते हैं, आयरन की कोटिंग कर देते हैं, किससे? जिंक से। तो जिंक क्या करता है, इसको बाहर से प्रोटेक्ट कर लेता है, प्रोटेक्टिव लेयर बना लेता है, ठीक है, जिंक ऑक्साइड की, और वो लेयर जो है अंदर के आयरन को बाहर के ऑक्सीजन और पानी से मिलने ही नहीं देती। सो रीजन होता है क्योंकि जिंक जो है वो आयरन से भी ज्यादा रिएक्टिव होती है, मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव होती है नेचर के अंदर। बात समझ में आई सबको? बोलो, चले आगे, बोलिए।
चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं अगली। नेक्स्ट है principal use of hydrofluoric acid. Hydrofluoric acid का क्या यूज है, क्यों यूज किया जाता है हाइड्रोफ्लोरिक एसिड, आपसे पूछ रहे हैं। सो, बेटे आप लोगों ने देखा होगा कांच के जो ग्लास होते हैं उस पर बहुत ही सुंदर तरीके से डिजाइनिंग की जाती है, ठीक है, टेढ़े मेढ़े डिजाइन्स बनाए गए होते हैं, ठीक है, बहुत सुंदर डिजाइन होते हैं, ठीक है। सो वो बेसिकली डिजाइनिंग किससे की जाती है, एक वीक एसिड द्वारा की जाती है, और वो जो वीक एसिड है उसका नाम एच एफ होता है, यानी कि हाइड्रोफ्लोरिक एसिड। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि मैडम ये एक वीक एसिड क्यों है, जरा बता दो। तो सुनो, एच एफ एक वीक एसिड है क्योंकि फ्लोरीन और हाइड्रोजन दोनों का साइज स्मॉल है। साइज स्मॉल होने के कारण, ठीक है, ये जो बॉन्ड है ना ये भी अत्यंत स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, ठीक है, अत्यंत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है तो आपस में टूटेगा ही नहीं। हाइड्रोजन फ्लोरीन एक दूसरे को तोड़ने के लिए, छोड़ने के लिए रेडी नहीं है। अब हाइड्रोजन और फ्लोरीन छोड़ेंगे नहीं तो हाइड्रोजन निकलेगा नहीं, हाइड्रोजन जल्दी निकलेगा नहीं, दैट मीन्स वो वीक एसिड होगा। बहुत आसान सी बात है, क्योंकि जो जल्दी एच प्लस दे दे वो तो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा ना, जो नहीं देता पार्शियली देता है वो क्या होता है, वो वीक एसिड होता है। समझे? लाफिंग गैस क्या होती है मैम? लाफिंग गैस होता है नाइट्रस ऑक्साइड को कहते हैं लाफिंग गैस। एन टू ओ होता है आपका लाफिंग गैस, ठीक है। चलो सो आंसर कर देंगे एचिंग ऑफ ग्लास। इस प्रोसेस को एचिंग ऑफ ग्लास कहा जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है chemical name of baking soda. Baking soda का केमिकल नाम क्या है, क्या फॉर्मूला होता है बेकिंग सोडा का, फटाफट से बताओ क्या होगा मैम इसका करेक्ट आंसर।
बोलो। बहुत बढ़िया मैम, फॉर्मूला होता है दैट इज NaHCO3, जिसको हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं, जिसको हम सोडियम बाइकार्बोनेट के नाम से भी जाना करते हैं। बात समझ गए? चलिए नेक्स्ट सवाल क्या है, ये क्वेश्चन इसके अंदर आपको जवाब देना है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है, बताएँगे सभी बच्चे मुझे। ये आपका वही सवाल है जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन के ऊपर बेस्ड है। बताइए रिडॉक्स रिएक्शन क्या होता है? रिडॉक्स रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जिसमें ऑक्सीडेशन भी हो रहा है और रिडक्शन भी हो रहा है। क्लियर है बात? बताइए। सो वेरी सिंपल है, बहुत आसान सा इसका आंसर होगा। बोलिए। इनकरेक्ट है that is B, reducing agent gain और अपीयर टू गेन इलेक्ट्रॉन, जबकि बात रॉन्ग है। रिड्यूसिंग एजेंट तो ऑक्सीडेशन वालों को कहा जाता है और ऑक्सीडेशन के केस में तो लॉस होता है, गेन तो होता ही नहीं है कभी भी। आपको शक है आप चेक कर सकते हो, आओ दिखाते हैं। देखो रिड्यूसिंग एजेंट के केस में तो लॉस होता है जी, ये देखो लॉस हो रहा है, समझ गए? चलो क्या होगा आंसर फिर? आंसर हो जाएगा बी, वेरी सिंपल। ठीक है, so this was all about today session. बात करते हैं अगर आज के सेशन की, तो आइए देखते हैं कि हमने आज के सेशन में क्या किया। हमने आज के सेशन में खूब सारी चीजें सीखी, दैट इज ओर्स के बारे में सीखा, इंपॉर्टेंट ओर्स जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है वो ओर्स को हमने जान लिया। ठीक है, उसके अलावा अलॉय सीखा डिटेल में, हर एक जो क्वेश्चन बन सकता है अलॉयज पे वो हमने कर लिया।
ठीक है। उसके बाद हमने अलॉयज के इम्पोर्टेंट चार्ट को देखा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से exam, uh, again very very important होगा, सो वो हमने किया। उसके अलावा टाइप ऑफ अलॉयज किए, अमालगम हमने पढ़ लिया। उसके साथ साथ हमने देखा कि इनके यूज कहाँ होते हैं विद हेल्प ऑफ पिक्चराइजेशन। उसके बाद हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस किए, ठीक है, और हमने ऑक्सीडेशन रिडक्शन जो कि एक बहुत ज़्यादा मेन कॉन्सेप्ट कहा जाता है और पेपर में इसकी वेटेज बढ़ा दी गई है, तो उस बात को मद्देनज़र रखते हुए इस टॉपिक को हमने बहुत डिटेल से समझ लिया। फिर हमने काफ़ी और क्वेश्चंस किए। So with this finally your acid, bases, salts and metals chapter is been over now. So in next class जो ही होगी आपकी, अ, थर्सडे को, सो थर्सडे को we will be having a short test of this chapter. So यहाँ नोट कर लेंगे किस दिन, थर्सडे को। सो थर्सडे को we will be having a test of this chapter, ठीक है, acid, bases, salts and metals. Clear है बात? बोलेंगे सभी बच्चे। चलो, so, uh, this was all about today session. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए स्टे सेफ, जय हिंद, हरे कृष्ण, टेक केयर, बाय बाय, राधे राधे। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिएगा, सेशन को लाइक करना मत भूलेगा, शेयर करना मत भूलेगा, और आज आपको नोट्स भी मिल जाएंगे इस चैप्टर के कंप्लीट, ठीक है। सो थैंक यू, जय हिंद, हरे कृष्ण, राधे राधे, बाय बाय, हरि बोल।